नमस्कार दोस्तों, ये देखिए नासा की जो earth ऑब्जर्वेटरी है उसकी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, डब्ल्यूएमओ है, जो यूएन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, उसने भी ये न्यूज़ दी है कि Antarctica melts under its hottest days on record. जो antarctica है वो बहुत तेजी से पिघल रहा है। और एक इंटरेस्टिंग चीज है, क्वेश्चन जो आज का राइज होता है वो ये है कि जहां नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कोई भी ज्योग्राफी का स्टूडेंट है वो इस चीज को समझ पाएगा, नॉन ज्योग्राफी के स्टूडेंट है मैं समझा दूंगा, विश्वास रखो, तसल्ली रखो, धैर्य रखो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब गर्मी होती है तो सामान्यतः साउदर्न हेमिस्फीयर में सर्दी होती है। मैं लेमन की लैंग्वेज में समझा रहा हूं, कोई टेक्निकलिटी नहीं, बिल्कुल सरल। जो उत्तरी अक्षांश होते हैं जब इक्वेटर या विषुवत रेखा से ऊपर होते हैं, तब अगर गर्मी है उस अक्षांश में या फिर उत, जो उत्तरार्ध है उसमें, तो दक्षिणार्ध में, दक्षिण जो वृत्त है, दक्षिण वृत्त है या फिर जो साउदर्न हेमिस्फीयर है वहां पे सर्दी होती है। लेकिन अभी ऐसी एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन सामने आई है कि जहां कनाडा, रशिया और ये सब जो इलाके हैं वहां हीट वेव आ रही है, वहीं दूसरी तरफ antarctica में भी उसका हॉटेस्ट डे जो है, जो हाईएस्ट temperature है वो रिकॉर्ड किया गया है। ये है नासा की रिपोर्ट। अब मैं आपको दिखा देता हूं कि UPSC के लिए कहां काम का है। सबसे पहले UPSC का जीएस पेपर वन जो है उसका साफ साफ ज्योग्राफी के अंतर्गत जो सिलेबस है उसमें दिखाया गया है कि geophysical phenomena such as earthquake, tsunami, volcanic activity, cyclone etcetera. और ये जो जियोग्राफिकल फीचर्स की बात है, वाटर बॉडीज और आइस कैप्स, यहां ये जो आइस कैप्स है इसमें antarctica और आर्कटिक की जो आइस कैप्स हैं वो सीधे सीधे सिलेबस में आती हैं। और ये जो दोनों ही फिनोमेना है कि एक बार नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जहां आर्कटिक पिघल रहा है, बहुत ज्यादा हीट वेव है, वहीं antarctica में भी उसका हॉटेस्ट डे काउंट किया गया। तो ये इस आइस कैप के कॉन्सेप्ट में, इस आइस कैप के क्वेश्चन में सीधे सीधे आंसर आप कोट कर सकते हैं, आप डेटा दे सकते हैं, या फिर climate change जो है वो इसके अंतर्गत आ जाएगा, उसमें भी आप ये जानकारी दे सकते हैं। सेकंड अगर मैं बात करूं जीएस थ्री में, तो उसमें आपदा और आपदा प्रबंधन यानी डिजास्टर और डिजास्टर मैनेजमेंट जो है उसमें आता है हीट वेव। एक अपने आप में एक चुनौती है जो इंडिया में भी हर साल मई जून के महीने में बहुत ज्यादा आती है और कई लोगों को अपने जन जो है जीवन वो गंवाना पड़ता है, तो उसमें भी हीट वेव आप ये कोट कर सकते हैं। और बदलते समय में climate change के कारण कनाडा, यूएसए, रशिया तक में हीट वेव से जो चुनौती आ रही है वो आप कोट कर सकते हैं। तो ये आप करंट के साथ जोड़ के अपने जो स्टैटिक पार्ट है उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये दोनों ही सिलेबस के दोनों इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, इसको आप याद रखिएगा। प्री मेंस दोनों में काम आती है ये चीज। अब चलते हैं सूचना के ऊपर कि क्वेश्चन क्या है या फिर चुनौती क्या है। ये देखिए, ये आपकी है फ्रांस 24 जो न्यूज़पेपर है उसने भी न्यूज दी है कि यूएन ने कंफर्म किया 18.3 डिग्री सेल्सियस। आप ये समझिए, antarctica में 18.3 डिग्री सेल्सियस का मतलब है कि वहां का एवरेज temperature जो है वो लगभग 4 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया, नहीं तो वहां माइनस सिक्सटी डिग्री सेल्सियस से even less than 10 degree Celsius तक की रेंज है। अगर वहां डिग्री सेल्सियस आ रहा है, तो ये बहुत ज्यादा गर्म दिन है। इसके साथ साथ वॉयन ने भी इस न्यूज को कवर किया। अब मैं आपको बताता हूं कि ये कब रिकॉर्ड किया गया, क्या इससे पहले भी हॉटेस्ट डे रिकॉर्ड किया है, नहीं किया है। डब्ल्यूएमओ जो है हमारा वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो यूएन की एक संस्था है, उसने फर्स्ट जुलाई को कंफर्म किया कि new record of maximum temperature in southern most continent is now 18.3 degree, जो कि मार्च 2015 में एक हाईएस्ट जो था वो काउंट किया गया था 17.5। समझिए आप पांच साल में, पिछले पांच साल में जो हाईएस्ट temperature है वह 0.8 डिग्री बढ़ गया है। सुनने में ही अपने को बहुत सरल लगता है, लेकिन इस 0.8 डिग्री के बढ़ जाने से कितनी चुनौती आएगी मैं अभी आपको बताता हूं। इसके साथ साथ मैं बता देता हूं कि पेरिस climate change के अंतर्गत 1.5 डिग्री और 2 डिग्री सेल्सियस तक इंक्रीज को रोकने की बात की गई है। उसके लिए क्या चुनौतियां उस पर एक अलग से वीडियो बनाएंगे हम, लेकिन अभी इसको कवर कर लेते हैं। यद्यपि फरवरी 2020 में भी अर्जेंटीना की कंट्रोल जो बेस है, जिसे एस्पराजांजा भी कहा जाता है, उसमें भी एक हाईएस्ट temperature रिकॉर्ड किया गया था। अब बात करते हैं कि ये वरी क्यों है, क्यों चिंता की बात है, क्या इशू, क्या फर्क पड़ता? कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं, बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है। जो 2010 है, 2010 का जो डेकेड है, वो इस दुनिया का जब से कि रिकॉर्ड करना शुरू किया है साइंटिस्ट ने temperature को, सबसे ज्यादा गर्म डेकेड है। 2016 को हाईएस्ट या फिर हॉटेस्ट ईयर भी कहा गया, और जो अब तेजी से एवरेज temperature है वो बढ़ता जा रहा है। ये बताया जा रहा है कि ह्यूमन इंड्यूस्ड climate change के कारण है, जो मनुष्य ने पर्यावरण में परिवर्तन किया उसके कारण ये temperature बढ़ रहा है, इंड्यूस्ड हो रहा है। और पेरिस क्लाइमेट जो है वो जो क्योटो प्रोटोकॉल है या ये सब जो शेष प्रोटोकॉल है उसके अंतर्गत इस चीज को सही करने की कोशिश की जा रही है। चुनौती सबसे बड़ी ये आती कि जो फाइनल फ्रंटियर्स हैं, जितनी भी आइस कैप्स है, चाहे वो आर्कटिक हो अंटार्कटिक हो, उन्हें फाइनल फ्रंटियर कहा जाता है, जो कि क्लाइमेट को कंट्रोल करने में बहुत काम आती है। ओशन पैटर्न, जो समुद्री पैटर्न है उसको, सी लेवल जो है समुद्र तल का जो स्तर है उसको कंट्रोल काम करने में काम आती है। और इसके साथ साथ आर्कटिक पेनिनसुला जो है वहां पर भी ये बहुत तेजी से वो क्षेत्र जो है वो बढ़ते जा रहे हैं और तीन डिग्री सेल्सियस जो है पिछले 50 साल में बढ़ गई। ये एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो ये जो फाइनल फ्रंटियर हैं ये आपके तापमान को कंट्रोल रखते थे, मीठे पानी जो क्लीन वाटर है उसके सोर्स थे। डब्ल्यूएमओ ने यह तक बता दिया कि ये लगभग 4.8 किलोमीटर मोटी शीट है जो कि 90% ऑफ वर्ल्ड फ्रेश वाटर जो है, विश्व का जो शुद्ध जल है उसको कंटेन करता है। और अगर इसको ये पिघल गया तो आपको पता है 60 मीटर तक, लगभग 60 मीटर तक जो जल स्तर है समुद्र का बढ़ जाएगा। और उससे जितने भी समुद्र के किनारे या फिर जो महासागर है उनके किनारे रहने वाले जो जो देश हैं या जो तटीय राज्य हैं उनको इतनी बड़ी चुनौती होगी, इतने लोग बेघर होंगे। क्लाइमेट रिफ्यूजी एक टर्म है, उसका मतलब मुझे बताइए, उनको बहुत ज्यादा चुनौती आने वाली है। नेक्स्ट मैं आपको बताता हूं कि इस ये जो रीडिंग है वो रिकॉर्ड क्यों आई है। सबसे बेसिक जो करंट है, तात्कालिक कारण वो ये है कि एक हाई प्रेशर सिस्टम क्रिएट हो गया, जिसके कारण ऊपर से जो नीचे हवा आई उसने सरफेस को गर्म कर दिया। मैं डायग्राम में बताऊंगा आपको ये क्या है, और इसके कारण 18.3 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ गया। दूसरी चीज है climate change है, जो सतत रूप से इस temperature में बदलाव की कहानी लिख रहा है, जो हमारे सामने बढ़ता जा रहा है और global warming का परिणाम है। इसके साथ साथ जो हीट वेव नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, सामान्यतः डब्ल्यूएमओ का कहना है कि वो वेस्ट एशिया तक ही सीमित रहती है, लेकिन अभी रशिया, कनाडा जो इतनी ठंडी कंट्रीज है वहां पे भी आना ये climate change का ही परिणाम है, और इससे जो ग्लेशियर मेल्ट है वो बहुत ज्यादा रिस्क पे आ जाता है, वो भी संभव है। अब मैं आपको दिखाता हूं डायग्राम। ये देखिए तीन सिस्टम है यहाँ पे। एचएफपी का एक कॉन्सेप्ट होता है, हेडले सेल, फेरल सेल और पोलर सेल। ये पोलर सेल कहलाती है, ये फेरल सेल कहलाती है और ये हेडले सेल कहलाती है। ये जो प्रेशर डिफरेंस है, प्रेशर ग्रेडियंट है, वो ही विंड के मूवमेंट को डिफाइन करता है। तो इसी कारण ये जिसकी हम बात कर रहे हैं कि हाई प्रेशर बेल्ट बना, हाई प्रेशर सिस्टम बना और डाउन स्लोप में जो हवा आई उसने उस जो सतह का तापमान है, जो सरफेस को है, वो गर्म कर दिया, and that is the problem. ये देखिए ट्रोपोस्फियर से ये गर्म हवा अगर नीचे आती है तो यहां पे जो आइस होगी उसको वो गर्म करके बहा देगी और temperature जो है वो बढ़ जाएगा। यहां से लो प्रेशर है, ये इस तरीके से सर्कल चलता है, लो प्रेशर से मूव होके ये ऊपर जाके फिर ये पूरा सर्कल कवर होता है। तो ये यहां हाई प्रेशर है और यहां लो प्रेशर है। अब बात करते हैं कि भैया चुनौती क्या है climate change की। हेल्थ है, लाइवलीहुड्स है, फूड सिक्योरिटी है, वाटर supply, human security, economic growth, ये सारे वो चैलेंजेस है जो global warming का जो 1.5 डिग्री का जो टारगेट है उसको कंट्रोल करने की बात करता है, और वो भी प्री इंडस्ट्रियल लेवल के। अदरवाइज इतने कैटास्ट्रॉफिक इवेंट्स होंगे, इतने जन धन की हानि होगी कि हम सोच भी नहीं सकते हैं। और ये आईपीसीसी का सजेशन भी है। अब करते हैं प्रमोशन। हमारा नया ऐप जो आ गया StudyGlows लर्निंग ऐप, उसको तुरंत डाउनलोड कीजिए। यू गूगल प्ले पे आपको मिल जाएगा, इसमें सारी सूचना है, pdf वगैरह भी है, वीडियोस भी है, डाउनलोड कीजिए, लॉगिन कीजिए और जितने भी कोर्सेज हैं उनका फायदा उठाइए। बिग सेल भी चल रही है एस जी ट्वेंटी के साथ, आप ट्वेंटी जो कूपन है Glows ट्वेंटी उसको डाल के ट्वेंटी परसेंट तक सेल में ले सकते हैं। और हमारा जो एक वन डे एग्जाम के लिए डेडिकेटेड प्लेटफॉर्म है उसका यूज कीजिए, उसका फायदा उठाइए। इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।